हेलो गाइज, आज मैं आपको बताने वाली हूँ एक पॉपुलर कंट्री के जॉब्स के बारे में जहाँ की जॉब्स बहुत ज़्यादा डिमांड में है। आप आराम से उस कंट्री में जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं और उस कंट्री में जा कर के काम करके लाखों रुपए कमा सकते हैं। तो गाइज, अगर आपको भी जानना है कि आज हम लोग किस कंट्री की जॉब के बारे में बात करने वाले हैं और आप कैसे वहाँ पर जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं, तो पूरे वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। गाइज, मैं हूँ साक्षी और आप देख रहे हैं अब्रॉड जॉब्स। तो गाइज चलिए अब मेन टॉपिक पे आ जाते हैं कि आज हम लोग किस कंट्री के जॉब्स के बारे में बात करने वाले हैं। तो गाइज आज हम लोग बात करने वाले हैं फिनलैंड के जॉब्स के बारे में। तो गाइज जैसा कि आप लोग जानते हैं कि कुछ दिनों से फिनलैंड बहुत ज़्यादा पॉपुलर हो गया है और वहाँ पर बहुत सारे लोग जाकर के काम करना चाहते हैं और वहाँ पर बहुत सारी जॉब्स भी अवेलेबल है। तो गाइज ये आपके लिए भी बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी हो सकती है। अगर आपका भी सपना है यूरोप की किसी कंट्री में जाकर के काम करने का, तो क्यों ना हम लोग फिनलैंड से स्टार्ट करते हैं, फिर अलग अलग यूरोप की कंट्री में मूव होकर के काम करते हैं। तो गाइज आज इसीलिए मैं लेकर के आई हूँ फिनलैंड की जॉब्स और यहाँ पर बहुत सारी जॉब्स अवेलेबल है। बहुत सारे सेक्टर्स में आपको यहाँ पर जॉब्स देखने के लिए मिलेंगी, जैसे कि आपको यहाँ पर आईटी सेक्टर में जॉब देखने के लिए मिल जाएंगी, ड्राइवर से रिलेटेड जॉब देखने के लिए मिल जाएंगी, क्लीनर की जॉब हो गई, वेयर हाउस से रिलेटेड जॉब देखने के लिए मिल जाएंगी, हॉस्पिटैलिटी सेक्टर हो या कंस्ट्रक्शन सेक्टर हो, आपको हर टाइप की जॉब देखने के लिए मिलेंगी गाइस। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको फिनलैंड की वेबसाइट के बारे में बताऊंगी, जिन वेबसाइट के थ्रू आप आराम से फिनलैंड की इन जॉब्स के लिए अप्लाई कर सकते हैं और आराम से फिनलैंड जाकर के काम कर सकते हैं। लेकिन उससे पहले वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो गाइज मैंने आपको जॉब्स के लिए बता दिया कि ये सारी जॉब्स यहाँ पर अवेलेबल हैं। तो गाइज इन सारी जॉब्स की अलग अलग रिक्वायरमेंट होती हैं, तो आप जब वेबसाइट पर जाइएगा तो वहीं से डायरेक्टली देख लीजिएगा कि कौन से जॉब्स की क्या क्या रिक्वायरमेंट है। अगर आप उनकी रिक्वायरमेंट को फुलफिल कर पाएंगे तभी उन जॉब्स के लिए अप्लाई करिएगा। तो गाइज चलिए मेरे लैपटॉप स्क्रीन पे वहीं से मैं आपको पूरा प्रोसेस दिखाती हूँ कि कैसे आप फिनलैंड की जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं और किस वेबसाइट के थ्रू अप्लाई कर सकते हैं। तो गाइज चलिए चलते हैं।
गाइज आप लोग देख सकते हैं कि अभी हम लोग इंडीड के ऑफिशियल वेबसाइट पेज पर हैं। तो आपको F I dot Indeed dot com search करते हुए इनके ऑफिशियल वेबसाइट पे चले आना है। उसके बाद आप देख सकते हैं कि ये अभी फिनिश लैंग्वेज में शो हो रही है क्योंकि आज हम लोग फिनलैंड की जॉब्स के लिए अप्लाई करना चाहते हैं। तो यहाँ पर आपको बेसिकली कीवर्ड को इंटर करना है। तो मैं यहाँ पे हॉस्पिटैलिटी सेक्टर की जॉब आपको पहले दिखाऊंगी। तो मैंने यहाँ पे हॉस्पिटैलिटी लिख दिया है। फिर आपको ये ब्लू वाले आइकन पे क्लिक कर देना है फाइंड अ जॉब पे। जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपको हॉस्पिटैलिटी सेक्टर से रिलेटेड यहाँ जॉब्स देखने के लिए मिलेंगी, जैसे कि हाउस कीपर, रूम अटेंडेंट की जॉब है, रेस्टोरेंट वर्कर की जॉब है, कंपनी भी बताया जाएगा गाइस कि किस कंपनी में है, हेड वेटर की जॉब है, नाइट रिसेप्शनिस्ट की जॉब है, फ्रंट ऑफिस रिसेप्शनिस्ट है। गाइस नीचे की तरफ और स्क्रॉल करिएगा तो आपको स्टोर कीपर, ये सारी मतलब आपको अभी यहाँ पर जॉब्स देखने के लिए मिल रही हैं। जैसे कि रेस्टोरेंट वर्कर की जॉब के लिए आपको अप्लाई करना है तो यहाँ पे कंपनी ऑन साइट लिखा हुआ है, तो इस पर आपको क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद नीचे की तरफ स्क्रॉल करिएगा तो आपको यहाँ पर रोल्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ देखने के लिए मिलेंगी। फिर ये जो रेड वाला बटन है अप्लाई फॉर अ जॉब है, फिर इस पर क्लिक करते हुए देख सकते हैं आपको यहाँ पे बेसिक इन्फॉर्मेशन मांगा जा रहा है, full name, last name, एड्रेस, जिप कोड, सिटी, ये सारा फिल कर दीजिए। ड्राइविंग लाइसेंस है तो डाल दीजिए। लैंग्वेज में क्या क्या आपको मदर लैंग्वेज मतलब मदर टंग है या बेसिक है, ये सारा पूछा जा रहा है, आपको कितनी आती है, क्वालिफिकेशन क्या है, प्रीवियस एक्सपीरियंस क्या है आपका, फिर आपने यहाँ पर मतलब क्या पहले क्या काम किया, यही सब आपसे लोकेशन मांगा जा रहा है, सैलरी क्या एक्सपेक्टेशन है, फुल टाइम करना है, पार्ट टाइम करना है या इवनिंग जॉब करना है, ये सारी कुछ आपसे डिटेल मांगी जा रही है। यहाँ पे आपको सीवी अटैच करने के लिए बोला जा रहा है, अपना यहाँ पे सीवी अटैच कर दीजिएगा, फ़ोटो अटैच कर दीजिएगा, फिर I accept करके सेंड कर दीजिएगा। बहुत ही सिंपल प्रोसेस है गाइज। अलग अलग कंपनी की अलग अलग रिक्वायरमेंट होती है, इसीलिए गाइज आपको रिक्वायरमेंट को ध्यान में रखते हुए किसी भी जॉब के लिए अप्लाई करना है। बहुत ही सिंपल प्रोसेस है। आप ड्राइवर की जॉब के लिए भी सर्च कर सकते हैं, देख सकते हैं यहाँ पे कितनी सारी ड्राइवर की जॉब है, टैक्सी ड्राइवर की जॉब है, फॉर्कलिफ्ट ड्राइवर की जॉब है गाइज। यहाँ पर आपको बस ड्राइवर की जॉब भी मिल जाएगी और यहाँ पर आप क्लीनर की जॉब के लिए भी सर्च कर सकते हैं। आप जिस भी जॉब के लिए सर्च करना चाहते हैं उन जॉब्स के लिए सर्च करिए, लेकिन उनकी अगर रिक्वायरमेंट को फुलफिल कर पाइएगा तभी उस जॉब के लिए अप्लाई करिएगा। बहुत ही सिंपल प्रोसेस है गाइज। जल्दी से अपना कवर सीवी और cover letter बना के तैयार कर लीजिए और यहाँ पर जॉब के लिए एप्लीकेशन करना स्टार्ट कर दीजिए।
तो गाइज जैसा कि आपने देखा कि कितना सिंपल प्रोसेस है, आपको इन वेबसाइट पर जाना है, फिनलैंड की जॉब के लिए सर्च करना है। आप जिस भी जॉब के लिए सर्च करना चाहते हैं उन जॉब के लिए सर्च करिए। अगर आप उनकी रिक्वायरमेंट को फुलफिल कर सकते हैं तो आराम से वहाँ पर जॉब के लिए अप्लाई कर दीजिए। गाइज बहुत ही सिंपल प्रोसेस है, लेकिन अगर आपको फिनलैंड की जॉब के लिए अप्लाई करना है तो उसके लिए आपको चाहिए होगा यूरोपास का सीवी और cover letter. तो जल्दी से अपना यूरोपास का सीवी और cover letter बना के तैयार कर लीजिए। अगर आप हमसे बनवाना चाहते हैं तो नीचे दिए गए व्हाट्सअप नंबर पर हमें कॉन्टैक्ट करिए, हमारी टीम आपको एक प्रोफेशनल यूरोपास का सीवी और cover letter बना के प्रोवाइड करेगी। गाइज अगर आपको हमारी ये यूजफुल इन्फॉर्मेशन पसंद आई हो तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। गाइज अब हम लोग मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। Till then see you, tata.